बात कर लेतें उत्राखन की तो उत्राखन में बाध और लैंड्सलाइड ने जन जीवन को बुरी तरह से अस्तवेस्ट करके रखा हुआ है अंदुरुनी गाउं कस्बों के साथ साथ इलाके के हाईवे भी इसे प्रभावित हैं कम से कम दो हाईवे खतरनाक लैंड्सलाइड की चपेच में हैं और उत्राखन में सैक्रो लोग इसमें फसे हुए है मान सरूर गए हुए यात्रियों को एरलिफ्ट करके बचाया गया है अब तक की गतिवीधियों को आपको हम दिखाते हैं इस रिपोर्ट के सरे हैं हिमाचल से लेकर उत्राखन तक इन दिनों बाढ़ और बारिश ने जिन्दगी की रफ़तार को ठाम दिया है सड़कें लेंड्सलाइड की चपेट में पहार दरख कर सड़कों पर आ रहे हैं सबसे ताजा लेंड्सलाइड रूद्र प्रयाग में हुआ बद्रिनाथ हाइवेर उत्रख्रयाग के पास ये पहार अचानल भरभरा का गोट पर आ गिरा पहले पहार का कुछ इसा गिरा इसके बाद देखते ही देखते पूरा पहार खेज़कर नीचे आ गया बड़ी बड़ी चटाने और पेर की समी दोज हो गए लेंड स्लाइड से लोग बाल बाल बचे रहें बद्रिनाथ हाइवे पर जगा जगा इन दिनों भूस्खलन हो रहा है कई घंतों से बद्रिनाथ हाइवे बंध है एक रोस पहले भी रुद्रब्रयाग में खतरनाथ लेंड स्लाइड हुआ था ये तब की तस्वीर है पिथोरागर जिले के मुनस्यारी से भी भूस्खलन की दिल दहला देने वाली तस्वीर सामने आली पेड़ पौधे जाड़ियों और बोल्डरों के साथ सड़क पर भरभरा कर पहार गिर गया भूस्खलन की वज़े से मुनस्यारी से चावना हर कोट को जोडने वाला ये सड़क मार पूरी तरह से बंध हो गया है वो तो शुक्र था कि कोई गारी चपेट में नहीं आई वरना क्या हाल होता समझा जा सकता है पिथोरागड में कैलाश मां सरवर सलग बंधरोंने के कारण बूंदी में कई तीर्थी आत्री फस गए इनको 36 घंटे बाद हिलकॉप्टर से रेस्क्यू कर धारचुला पहुचाए गया हिलकॉप्टरों ने कुल आठ उडाने भरी यात्रियों ने जान बचाने के बाद राहत की सांस में हम सब 22 यात्री आधिक एलाश की यात्रा में थे बागेश्वर में भी पारिश की तबाही पसड़ी हुई है कहीं सड़कों पर पहार फूट कर बिखरा है तो कहीं बरसाती नालों के साथ सड़के ही बैगी कई लाकों का बाहर से संपर्खी कड़ गया पारों पर नदियां भी हुंकार भर रही है उत्राखन के रामनगर में सड़कों पर सेलाब आया हुआ है और लोग जान सोखिम में डालकर इसी के बीच से आ जा रहे है उत्तरकाशी में गंगा की लहरों का ये शोर खौफ पैदा कर रहा है गंगोत्री धाम में गंगा का जलस्तर बढ़ने से गंगोत्री धाम के पैदल रास्ते के नीचे दिवाल पर भूप कटा हो रहा है जिससे पैदल रास्ते सही आसपास बने घरों को बड़ा खत्रा बना हुआ है गंगा नदी भी खत्रे की निचान से उपर बैर रही है जिसने आसपास रहने वालों की टेंशन बढ़ा दी देहरादूल, तिहरी, पॉड़ी, नैनिताल, चंपावर, उधम सिन्नगर और हरिद्वार में भारी से बहुत भारी बारिश हो सकती हिमाचल के कांगरा में तो बारिश ने घर की नीवी स्कदर हिलाई कि घर ही भरभरा कर गिर गया पहले इस घर में दरारे आई और पुछी मिंटों के भीतर ये नदी में समा गया पहाडों में बारिश ने इन दिनों जिन्दगी को पूरी तरह अस्व्यस्त कर दिया है और फिलहाग रहत लेती नहीं दिख्ती उत्तरकाशी से ओंकार गुणगुडा और बागेश्वर से अमिक भरद्वाज के साथ आज तक बेराई